हेलो फ्रेंद्स मैं मुकेश्या आज नीव टॉपी के साथ आपके समने आ चुका हूं आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कॉंक्रीट में सिमें सेंड एंड एड्रीकेट का जो कॉंटिटी होता है वो कैसे निखालते हैं हमलिक साइट पे एक स्लेब कास्टिंग कास्टिंग के इसा मिकश योज़ता है ईसनाओ है उसके भी सेंड और और एग्रिगेट कितना किटना आएगा वो कैसे निकालतेने क्यूल है और निकालनाऊ नलीट दॏ वीडियो आप लोग पसंद आए तो प्लीज प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो आपकी डिमांड पर मैं डालूग और यह प्यूर्ली टैक्टिकल फिल्ट का नॉलेज है यह आपको बुक में नहीं मिलेगा यह मैं गैरें किसी डर करते हैं कि कनसीडर करते हैं कि यह वन की विक मीटर और एमक्यूब यह मिक्स हम लोग से कांशना मैं 15 अटिक है ट्वरीजियो है वन इस टूट वीज्ट फोर है यहां पर वन क्या है सिमेंट 2 क्या है सैंड और 4 क्या है अग्रिगेट अग्रिगेट में स्टोन चीप साथ जाते है एक चलो तो सम आफ रिश्यो कितना आएगा 1 प्लस 2 प्लस 4 कितना आथा है 7 याद रखना ठीक है चलो यह मेरा 1 MQ जो है यह वेट वाल्यूम है हमें इसे कनवर्ट करना होगा ड्राई वाल्यूम में तो ड्राई वाल्यूम को फैक्टर क्या है ड्राई वाल्यूम में कनवर्ट कैसे करते है 1 यह 1 m3 wet condition में into 1.54 तीक है यह हो जाएगा 1.54 cubic meter यह मेरा convert हो गया wet condition sorry dry condition में तीक है उस dry condition में dry volume में cement कितना है sand कितना अगरिकित कितना है निकालेंगे तीक है पहले निकालते हैं cement पहला बताते हैं cubic meter में कितना quantity आएगा यह volume को डालना into यह m15 के एक ratio में कितना पार्ट है one part one by total sum of ratio कितना है seven by seven यह कीचेगा calculate तो आदाएगा 0.22 cubic meter ठीक है यह निकला 1440, 1440 क्या है density of cement ठीक है density of cement यह कीचेगा तो 316.8 kg ठीक है इतना kg cement लगेगा इतना volume के लिए इस रेशियो में चलो यह तो kg में निकल गया अब बैक्स में निखालते हैं यह कहते हैं वी नो वन बैग ओफ cement वेट 50 kg जान कि देन कि 316.8 kg कंटेंस कितना बैक्स 50 से डिवाइट कर देंगे 316.8 by 50 कितना आएगा 6.336 बैक्स ठीक है यह जो केजी आया उसको 50 से डिवाइट करेंगे तो में बैक्स मिल जाएगा कि नमबर फॉर क्यूबिक फीट सी एफ टी सी एफ टी में कितना आएगा सिमेल हम जानते हैं कि मुल्टिप्ली बैक्स तयह की जाएगा अऑ हूंन उख जाएख हाय ओ है QU भी लेलों परेंगे कितना चाह दाएगा बैक्सिह में यह रटील से है 6.336 into 1.226 1.26 क्या है सीमेंट का एक बैक पचास केजी उसमें कितना सीफ्टी होता है 1.26 तो इतना बैक में कितना सीफ्टी होगा मुल्टिप्लाइ कर देंगे तो निकल दाएगा 7.77 सीफ्ट ठीक है तो यह निकला मेरा सीमेंट है अब आते हैं सैंड पे सैंड का पहला बता था हूँ क्यूबिक मीटर में 1.54 जो वॉल्यूम है इन्टू रेशियो कितना है मिक्स का टू तू बाई टोटल सम है 7 इसको करेंगे तो 0.44 क्यूबिक मीटर ठीक है यह वॉल्यूम निकला क्यूबिक मीटर में केजी में 1.54 इंटू बाई 7 इंटू 1450 इसका आएगा 638 केजी 1450 क्या है यूनिट वेट ऑफ सैंड ठीक है यूनिट वेट वैसे वैरिस करता है यूनिट वेट ऑफ सैंड वेरिस बिट्विन 1450 तो 1500 केजी फर एंटू ठीक है 1450 से 500 के बीच में होता है यह वैलू यूनिट वेट वेट ऑफ सैंड मैंने पत्व है 1450 उसके हिसाब से करोगा तो 638 केजी आएगा ठीक है नेक्स्ट निकालते हैं सिफ टी में इस पैसे नेक्स्ट में कर दा हूँ सिफ टी में सैंड 1.54 जो टोटल वॉल्यूम है टू बाइ सेवें टू रेशियो है टोटल सम आप रेशियो सेवें इन्टू 35.3147 यह आएगा 15.54 35.3147 क्या है हम जानते हैं 1m3 में होता है 35.3147 cft अगर इसको छोड़ दो सिर्फ इसी को निकालेंगे तो हम लोग यहां पर किये थे ना हो कितना आया था क्यूबिक मीटर मीटर क्यों अगर इसी को मल्टिप्लाइ करेंगे हम लोग 35.3147 से तो आजाएगा cft में ठीक है नेक्स्त एक और अल्टर्नेटी बताता हूं cft में निकालने का एक और पर्मूला है cft में निकालने का क्या number of cement bags into value of one bag of cement in cft into ratio of cell है ठीक है चलो देखते हैं number of cement bags कितना है हम लोग निकाले हैं यहाँ पर number of cement bags हम लोग का आया है 6.336 bags ठीक है 6.336 into value of one bag of cement in CFT हम लोग जानते हैं back cement का CFT में value होता है 1.226 into ratio of sand ratio of sand कितना है 2 2 15.154 CFT दो दोनों सेम आया ठीक है next बताएंगे अब aggregate ट्रीक है अग्रीगेट में आते हैं पहले किवीक मीटर में टोटल वॉल्यम है ड्राइब वॉल्यम पॉल्यम फाइप फोर एग्रीगेट का इश्य कितना है पूर टेक है 4 by 7 इसको करेंगे तो 0.88 cubic meter नॉम्बर 2 केजी में कैसे निकाने में 1.54 into 457 into 1500 यह है उनिट वेट अग्रीगेट उनिट वेट अग्रीगेट यह आप कह सबते हो आप देंसिटी अग्रीगेट ठीक है यह वेरी करता है वेरीज वेरीज में बिट्वें 1450 से 1550 केजी पर मिटर केव ठीक है इससे इसके पीछ वेलू वेरी करता है मैं इसके पीछ को पकड़ा हूं इसके पीछ के आप से आएगा एग्रीगेट कितना केजी ठीक है अब इसमें भी बहुत जगा होता है स्टोन चीप्स 20 का साइज का 10 का साइज का ठीक है तो उसका भी रेशियो होता है 60 40 या 50 50 तो उसे आप से निकाल लेंगे नमबर तीन जो लास्ट है मेरा सी एफ टी से एफ टी में कैसे निकलेगा इए वन पॉइंट फॉर फा पाइज सेवन सब्सक्राइब करते हैं तो हमें मिल दाएगा सीफ्टी जो आएगा 31.07 एक और अल्टरनेटी बताता हूँ अभी मैंने एक फॉर्मॉला लिखा था है नंबर आफ सिमेंट बैक पुंटिप्लाइब वैलु ओफ वन बैक आफ सिमेंट इन सीफ्टी इंटू रिश्यो ओफ एग डिगेट एक चलो नंबर आफ सिमेंट बैक्स कितना है सेम सिक्सपोंट इते सीक्सपेक्स इंटू वैलो फोन बैक आफ सीमेंट इन सी इफ्टी कितना होता है वन पॉइंट विडियो में देख सकता अब लोग जाकर इन्टू डिश्यो पैग्रिगेट कितना है फोर टीक है फोर्टी वन पॉइंट जिरो सेवेंट देखिए यह और यह दोनों सेम आया तो यह हुआ मेरा पूरा विडियो मैं आशागा तो आपको अच्छा लगेगा और प्लीज मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर मै वीडियो पसंद आये तो तो मैं अपना वीडियो यहां पर खतम करता हूं नीचे देखिए मैं लिंक दिया हुआ है वीडियो पर आ रही है उस लिंक पर जाके आप मेरे वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कुछ भी जानना हो तो आप कमेंट बाक्स मे को दीजिए मैं इसका एंसर जरूर दूंगा विदिन 24 अबर्स ठीक है थैंक यू